नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका देखने उसमें दोस्तों दिल्ली के LGVK सक्सेना ने केजरिवाल सरकार के आर्थिक सर्वेक्षन 2021 और 2022 में प्रकाशित आकडों को लेकर चिंता जाहिर की है सिक्षा पर खर्च में ब्रिधी के बावजूद सरकारी स्कूलों में दाखिले में गिरावट और बच्चों की अनुपस्तिती बढ़ी है उपराजेपाल कारेले ने सोंबार को मुख्या सचीव को पत्र लिख कर इस मामले में प्राथमिक्ता के अधार पर सफाई की गुजारिश की है इसी के साथ ही उन्होंने कहा है कि वी संगति व्यापक जनहित में जाच करी जानी चाहिए उपराजेक्पाल कारेले ने सर्वेक्षन का हवाला देते हुए कहा कि साल 2014 और साल 2015 में सिक्षा छेतर में 6145 रुपे खर्च हुए थे जबकि 2019-2020 में 11,081 करोड रुपे खर्च किये गए और इसके बावजूद भी स्कूलों में दाखिले में गिरावट आई है और छात्रों की पस्तिथी भी काफी कम रही है इस वीडियो में केवल इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं देखने हैं